यह एक चेंज ओफ सीजन का महीना है मार्च बुखार खांसी जुकाम कॉमन है इस सीजन के अंदर लेकिन हमें यह जाना जरूरी है कि हर बुखार इस समय कॉरोना नहीं है हर खांसी इस समय कॉरोना नहीं है जुकाम सीजनल अलर्जी के कारण होती है सुखी खांसी पॉल्यूशन के कारण भी हो सकती है और बुखार एक नॉर्मल वाइरल फीवर भी हो सकता है अगर बुखार और खांसी है तो हाँ यह कॉरोना के लक्षन है अगर यह एकठे आये हैं इसमें ये जानना जरूरी है कि आप किसी high risk exposure के साथ संपर्क में आये हैं High risk exposure क्या है? क्या किसी patient है जिसको positive test आया है क्या हम उसके touch में आये हैं या किसी ऐसे व्यक्ति के touch में आये हैं जो high risk zone से होकर आया है जैसे हम जानते हैं Italy, Iran, China, USA, Spain, France अगर किसी ऐसी व्यक्ति के touch में आये हैं जो इन देशों से आया है तो हां हमारे को testing की आवशक्ता है इस बुखार और खांसी के साथ अगर सांस फूल रहा है तो वो एक गंभीर लक्षन है और उसमें directly hospital से संपर्क में आना चाहिए